Hello to all of you, good morning, good afternoon, good evening. जब भी आप मेरा वीडियो देख रहे हो तो स्टार्ट करते हैं। जिस तरह हम लोग का जर्नी चल रहा था तो इसी इसी जर्नी को फिर से कंप्लीट करते हुए डिफरेंशिएशन का लेक्चर नंबर थ्री, ठीक है। हमने लास्ट बात किया था आपको जनरल फार्मूला, जो कि हमला हमारा जनरल फार्मूला जो था डिफरेंशिएशन का, याद कीजिएगा, d अपॉन डी एक्स और x to the power n का डिफरेंशिएशन होता है n x n to the power minus one, ठीक है, यानी n minus one, n minus one, n x और एन माइनस वन। इस पे सारा हो चुका था डिस्कस। लेक्चर नंबर वन देख सकते हैं आप, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक दिया हुआ है, ठीक है। तो आज हम बात करने वाले हैं प्रोडक्ट रूल के बारे में। आखिर प्रोडक्ट रूल में हम लोग क्या सीखेंगे सर? डिफरेंशिएशन में जो प्रोडक्ट रूल आता है और डिवीजन रूल आता है, इसमें हम लोग डिफरेंशिएट कैसे करते हैं, आखिर क्या रूल रहा हो रहा मतलब रहता होगा, ठीक है। तो यही हम लोग आज पूरे अच्छे से क्वेश्चंस को देखेंगे और जो भी फिजिक्स में क्वेश्चंस आते हैं डिफरेंशिएशन में, वैसा इससे हार्ड ज़्यादा आता नहीं है जो आपको मैं बताऊंगा, ठीक है। मैथ्स का बात नहीं कर रहा मैं, ठीक है। तो आपको न्यूमेरिकल्स लगाने में दिक्कत नहीं होगा अगर आपको डिवीजन और प्रोडक्ट रूल अगर आप अच्छे से कर लेते हैं तो, जितना मैं यहाँ पे बता रहा हूँ, ओके। तो स्टार्ट करते हैं आज का बेसिक लेक्चर। बेसिक नहीं बोलेंगे आप, तो थोड़ा सा एडवांस हो ही गया है, तो उसी को स्टार्ट करते हुए आज हम स्टार्ट कर रहे हैं प्रोडक्ट रूल, ठीक है। तो प्रोडक्ट रूल में आखिर ऐसा क्या था, लेकिन एक बात साफ साफ मैं बता दूंगा कि जनरल फार्मूला यही रहेगा, जनरल फार्मूला यही रहेगा, ठीक है। यानी क्या, पावर को आगे लिखेंगे, फिर x लिखेंगे और पावर में माइनस वन कर देंगे, ठीक है। चलिए आइए हम लोग डिस्कस करते हैं डिफरेंशिएशन का प्रोडक्ट रूल। क्या rule? Product rule sir. Product rule में क्या होता है फॉर्मूला, ये जानते हैं। तो प्रोडक्ट रूल का फॉर्मूला यही है कि यदि, समझिएगा ध्यान से, ठीक ठीक है। तो प्रोडक्ट रूल का प्रोडक्ट रूल का आ, हम लोग जो जानेंगे डिफरेंशिएशन आखिर क्या होता है, ठीक है। तो देखिएगा d अपॉन डी एक्स, ठीक है, u इंटू भी रहे, क्या रहे, u इंटू भी, क्या रहे, u इंटू भी। तो u इंटू भी का डिफरेंशिएशन कैसे करेंगे, क्योंकि ये प्रोडक्ट रूल पे है। प्रोडक्ट में समझते हैं दोनों मल्टीप्लिकेशन यानी मल्टीप्लाई के हेल्प से है, ठीक है। तो इस केस में क्या करते हैं, पहले हम u को छोड़ देंगे, ठीक है, और फिर v का डिफरेंशिएशन कर देंगे, ओके, और फिर v को छोड़ देंगे और फिर u का डिफरेंशिएशन कर देंगे। एकदम इजी है, कोई हार्ड वाला बात ही नहीं है इसमें, ठीक है। क्या करना है, पहले u को छोड़ना है, v का डिफरेंशिएशन, और फिर v को छोड़ना है, u का डिफरेंशिएशन। U इंटू भी का है ये, ये किसका फॉर्मूला है सर, u इंटू भी का, u इंटू भी का। ये है प्रोडक्ट का फॉर्मूला। किसका फॉर्मूला है? प्रोडक्ट का फॉर्मूला, ठीक है। आई होप समझ में आ रहा होगा यहाँ तक। अब आप लोग चलते हैं आगे, ठीक है। अब इस पे लेते हैं क्वेश्चंस। आइए देखते हैं क्वेश्चंस कैसा पूछता है सर। ये रहा आपके सामने क्वेश्चंस। क्वेश्चन प्रोडक्ट रूल का ऐसा ही होता है, लेकिन सर अब आपको बता दे रहे हैं यहाँ पे आपको प्रोडक्ट रूल लगाने में आपको डिफरेंशिएशन का फॉर्मूला पता होना चाहिए। जैसे साइन एक्स का कॉस एक्स, कॉस एक्स का minus sine x, tan x का sec square x, sec x का सेक एक्स टेन एक्स, ये आपको डिफरेंशिएशन का फॉर्मूला पता होना चाहिए, तभी आपसे बनेगा, अदरवाइज आप नहीं बना पाइएगा। सिर्फ फर्स्ट स्टेप लिखिएगा और बस भूल गए सर, ठीक है। तो चलिए आइए बढ़ते हैं हम लोग, तो इसको कंप्लीट करते हैं। आखिर ऐसा क्या है इस क्वेश्चंस में जो कि दिक्कत करेगा? कुछ दिक्कत नहीं करेगा। आइए इसको अभी हम लोग एकदम धुआं धुआं कर देंगे क्वेश्चन को। आइए, तो पहला है नंबर वन में डिफरेंशिएशन। किसका डिफरेंशिएशन करेंगे सर? ये, ये टर्म का। तो x और e to the power क्या है? X। क्या है? X है और e to the power क्या है? X है। तो ये पहला वाला टर्म को क्या मान लेना है? U मान लेना है, और दूसरे वाले टर्म को v मान लेना है। ये एक्सपोनेंट टर्म है। आइए तो बनाते हैं इसे। तो सबसे पहले क्राइटेरिया क्या है कि क्या करना है? सबसे पहले हम लोग x को छोड़ देंगे। क्या करेंगे? X को छोड़ देंगे और फिर लगा देंगे d e to the power x upon d x। पहला को छोड़ना है, दूसरे का डिफरेंशिएशन। कुछ कुछ बच्चे क्या करते हैं ना कि दोनों का डिफरेंशिएशन कर देते हैं, तो ये सही नहीं है फिर, ठीक है। जिसमें d बाई डी एक्स लगा हुआ रहेगा उसी का करना है, अदरवाइज किसी का नहीं करना है। तो x को छोड़ेंगे, ई एक्स का डिफरेंशिएशन करेंगे, फिर प्लस का साइन लगा देंगे और e to the power x और d upon d x. Okay, no sir, कोई दिक्कत नहीं है। तो x का लिखेंगे x और e to the power x का जो डिफरेंशिएशन होता है वो क्या होता है सर? वही होता है। क्या होता है? वही होता है, ठीक है, कोई चेंजेस नहीं होता इसमें। तो e to the power x ही रहेगा। प्लस अब इसमें तो डिफरेंशिएशन लगा हुआ नहीं है, d बाई डी एक्स लगा हुआ है नहीं, तो यहाँ पे e to the power x ही लिखेंगे। और d x upon d x काट के मत लिख दीजिएगा, यहाँ पे पावर क्या है? वन है, तो वन आगे आएगा और वन में से वन जाएगा तो जीरो, यानी कि ऐसे बोल सकते हैं इस पे पावर क्या है? वन है, तो वन को आगे लिखेंगे, फिर x लिखेंगे और फिर one minus one, means answer हो गया x e to the power x और फिर e to the power और फिर x to the power zero, जिसका वैल्यू क्या होता है? वन होता है। X पे पावर जीरो का वैल्यू क्या होता है? वन होता है। तो आंसर हमारा ऐसे आ सकता है सर, अगर आप यहाँ से e, ये e to the power x common लेते हैं तो हो जाएगा x plus x plus x plus one. ये रहा हमारे सामने क्या आंसर, ये हमारे सामने रहा आंसर, बिल्कुल एकदम सही, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है इसमें। एक बार हम लोग थोड़ा सा एक बार आंसर थोड़ा मैच कर लेते हैं, कोई ऐसे तो दिक्कत होनी नहीं चाहिए। हाँ एकदम सही आंसर है, ठीक है। अब दूसरे क्वेश्चंस को देखें, आइए दूसरे क्वेश्चन को देखते हैं, ठीक है। तो दूसरा क्वेश्चन है सर हमारा जो सामने है, हमारा जो सामने क्वेश्चन आ रहा है, ठीक है, वो क्वेश्चंस क्या पूछ रहा है, ठीक है। तो x square e to the power sine e x और साइन एक्स। तो अभी इसको दो मिनट के लिए, इसको अभी आप लोग के लिए सेकंड क्वेश्चन आ गया है तो थोड़ा सा दिक्कत हो सकता है, तो इसको अभी हटा के हम लोग यही क्वेश्चन को सॉल्व कर रहे हैं, ठीक है। एक्स स्क्वायर टेन एक्स को, इसको कैसे सॉल्व करेंगे, आइए इसको कैसे सॉल्व करेंगे सर, आइए करते हैं।
किसको करना है, एक्स स्क्वायर टेन एक्स को। तो एक्स स्क्वायर, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। आइए एक्स स्क्वायर टेन एक्स को करते हैं, ठीक है। तो चलिए नंबर टू, टू में एक्स स्क्वायर टेन एक्स का डिफ्रेंशिएशन करना है हमें। क्या करना है, एक्स स्क्वायर टेन एक्स का डिफ्रेंशिएशन करना है। तो वही करना है, पहले d अपॉन डी एक्स, फिर एक्स स्क्वायर टेन एक्स। तो पहला वाला टर्म को यू मानना है और दूसरा वाला टर्म को भी। कोई जरूरी नहीं है आप किसी को भी मान सकते हो, क्योंकि ये प्लस है ना बीच में साइन, तो आप किसी को भी यू मानिए किसी को भी भी मानिए, कोई दिक्कत इसमें नहीं होगा, ठीक है। तो फिर से क्या करना है, तो यहाँ से इसको हटाते हैं थोड़ा सा, और फिर पहले क्या करना है, एक्स स्क्वायर को छोड़ देना है और फिर डिफ्रेंशिएशन लगा देना है। किस में लगा देना सर, टेन एक्स में लगा देना, तो लगा दिए टेन एक्स में, और फिर प्लस टेन एक्स लिख दिए, और फिर डी अपॉन डी एक्स और फिर एक्स स्क्वायर। यहाँ तक कोई दिक्कत, कोई दिक्कत नहीं, कोई दिक्कत नहीं। पहले, फर्स्ट वाले को छोड़ना है, दूसरे का डिफ्रेंशिएशन, फिर दूसरे को छोड़ना है, पहले वाले का डिफ्रेंशिएशन। तो इसका जो आंसर आएगा वो क्या आएगा, तो जाएगा एक्स स्क्वायर टेन एक्स का डिफ्रेंशिएशन क्या होता है पता है सर, सेक स्क्वायर एक्स होता है। क्या होता है, सेक स्क्वायर एक्स। क्या होता है, सेक स्क्वायर एक्स, ठीक है। फिर प्लस टेन एक्स और फिर इसका डिफ्रेंशिएशन क्या होगा, तो दो आगे आएगा, फिर एक्स लिखेंगे और टू माइनस वन होगा। तो आंसर जो हमारा आएगा वो आएगा x square sec square x plus ten x into two x. कोई दिक्कत नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है। आंसर को एक बार देख लिया जाए, एकदम सही है, कोई दिक्कत नहीं है इसमें, ठीक है। और यहाँ पे प्रोडक्ट के रूप में कभी टू एक्स आगे लिख दे, टेन एक्स को पीछे लिख दे तो कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि मल्टीप्लाई में है। मल्टीप्लाई में आप टू इंटू थ्री लिखिए, ठीक है, टू इंटू थ्री लिखिए तो भी सिक्स ही आएगा, और थ्री इंटू टू लिखिए तो भी सिक्स ही आएगा, तो इसमें कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। आइए थर्ड क्वेश्चन लेते हैं। थर्ड क्वेश्चन क्या है सर हमारे पास, ये है, ठीक है। तो ऐसा कोई भी क्वेश्चन आएगा तो आप बना लोगे, ठीक है। मैं क्वेश्चन दे रहा हूं आपको, ठीक है। जैसे सपोज डेट क्वेश्चन आ जाए एक्स लॉग एक्स, तो इसे कैसे सॉल्व करेंगे? एक्स लॉग एक्स क्वेश्चन आ जाए तो कैसे सॉल्व करेंगे इसे? तो वही काम करना है हम लोग को, क्या कर लेना है, डी अपॉन डी एक्स, और क्या कर लेना है, एक्स लॉग एक्स। अब क्या करना है, पहले वाले को छोड़ना है और फिर लॉग एक्स का डिफ्रेंशिएशन कर देना है, ठीक है। और फिर लॉग एक्स को छोड़ना है और फिर डी एक्स यानी एक्स का डेरिवेटिव, ओके। तो अब क्या करना पड़ेगा हम लोग को सर, एक्स का लिख दिए एक्स, लॉग एक्स का डिफरेंशिएशन क्या होता है सर, वन बाई एक्स होता है, और फिर लॉग एक्स का लॉग एक्स ही रहेगा, क्योंकि इसमें तो डी बाई डी एक्स लगा हुआ नहीं है, इसमें तो डी बाई डी एक्स लगा हुआ नहीं है, you into we का फॉर्मूला क्या बोलता है, और फिर इसका वैल्यू तो वन हो जाएगा सर, तो ये एक्स से एक्स कट जाएगा तो आंसर हो जाएगा वन प्लस लॉग एक्स। कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं, और कैसा क्वेश्चन ले सकते हैं सर आप, और कैसा क्वेश्चन ले सकते हैं? सपोज दैट क्वेश्चन अगर आ जाए, आ, <clears throat> क्वेश्चन कुछ भी आप दे सकते हैं, आपको कोई दिक्कत है नहीं। आ, हाँ, अगर आपको बोलूं कि x to the power four और x to the power seven इसको सॉल्व कीजिए, तो कोई बच्चा अगर इसमें u इंटू भी लगाना चाहेगा तो वो बहुत बड़ा मजदूरी हो जाएगा और बहुत बड़ा बेवकूफ़ी भी हो जाएगा अगर इसमें कोई u इंटू भी लगाता है, ठीक है। U इंटू भी लगाने का फॉर्मूला ही नहीं है, मतलब कि u इंटू भी का भी देखो अपना कोई इज्जत है, अब उसको सब जगह नहीं लगा सकते हैं, ठीक है। वो दिया हुआ है जब अलग अलग फंक्शन हो, अलग अलग फंक्शन के रूप में दो फंक्शन दिया हुआ क्वेश्चन में, तब ये तो सेम फंक्शन है, ठीक है, सेम फंक्शन है तो सेम फंक्शन में वो नहीं लगाना है। अगर आप लगाओगे तो ऐसा नहीं कि आंसर नहीं आएगा, आएगा, लेकिन बहुत बड़ा बेवकूफ़ी कहलाएगा वो, ठीक है। तो सिंपल सा बात है, x to the power four into x to the power seven. तो क्या कर देना है इसको, सबसे पहले सिंप्लीफाई कीजिए। देखिए जब भी आपको प्रोडक्ट का फॉर्मूला मिले, डिवीजन का मिले questions, division rule, product rule, तो सबसे पहले सिंप्लीफाई कीजिए उसको। सिंप्लीफाई करके छोटा बनाइए, देन उसका फिर डेरिवेटिव सोचिए कि क्या हो सकता है। और ऐसे ही आप डायरेक्ट डेरिवेटिव लगा दोगे, तुरंत डिफरेंशिएशन कर दिए तो वैसा नहीं होता। पहले आप उसको सिंप्लीफाई करना पड़ेगा आपको। जैसे इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो क्या होगा, तो ये यहाँ देखिए बेस सेम है ना, बेस क्या है, सेम है, तो बेस सेम है तो पावर क्या हो जाएगा, ऐड, तो सेवन प्लस फोर कितना होगा, इलेवन, क्या हो जाएगा, इलेवन। अब इसका डिफरेंशिएशन कितना ईजी हो गया, देखिए तो। अब किसी बच्चे को पता ही नहीं रहेगा कि बेस सेम तो पावर ऐड, तो इसमें तो you into भी लगाएगा ना, तो बहुत बड़ा दिक्कत हो जाएगा उसके लिए, ठीक है। तो आइए इसको करते हैं हम लोग। तो अब इसका डिफरेंशिएशन तो पता ही होगा, अब ये कोई क्वेश्चन ही नहीं रहा सर, कुछ क्वेश्चन नहीं रहा। इलेवन आगे आएगा, एक्स आएगा और इलेवन माइनस वन हो जाएगा, ये हमारा आंसर हो गया, यानी कि eleven x to the power ten answer, ठीक है। कोई दिक्कत यहाँ तक? तो ये मैंने u इंटू भी एक बार फिर से रिवीजन करा दिया आपको, ठीक है। हालांकि इससे पहले वाला लेक्चर में भी u इंटू भी अपलोडेड था वीडियो, ठीक है, अपलोड था, लेकिन उसमें थोड़ा सा वॉइस का कोई दिक्कत हुआ था, इशू हुआ था, तो इसलिए मैंने दोबारा एक बार आपको समझा दिया। अब हम लोग चलेंगे डिवीजन रूल की तरफ, ठीक है। डिवीजन रूल, यही आज का हमारा मेन मोटो है, डिवीजन रूल। डिवीजन रूल, आइए डिवीजन रूल देखते हैं सर। डिवीजन रूल क्या बोलता है, सुनिएगा ध्यान से। डिवीजन, डिवीजन रूल क्या कहता है, ठीक है। तो जैसे कि अगर बोलता है कि अगर d upon d x u by v का डिफरेंशिएशन करने को बोले, क्या करें, u by u by v का डिफरेंशिएशन करने को बोले तो क्या होगा। तो सबसे पहले क्या करना है, v को देखना, नीचे में क्या है, v है, तो पहले v लिखेंगे और फिर क्या करेंगे, d अपॉन डी एक्स कर देंगे, और फिर ऊपर क्या है, u है। अब इसमें बच्चा कंफ्यूज होता है ना कि सर इसमें साइन किसका आता है, प्लस का आता है कि माइनस का आता है, प्लस का आता है कि माइनस का। आज हम वो झंझट दूर करते रहे हैं। देखिए यहाँ पे क्या है, देखिए बहुत गंदा लॉजिक, लॉजिक देंगे लेकिन एकदम लॉजिक तगड़ा रहेगा, ये आपको हमेशा एग्जाम में याद रहेगा। देखिए यहाँ पे आप बाई दिए हो ना, ये बाई, तो समझिए नहीं, ये बाई को उठा के आप यहाँ पे ले आओ तो ये माइनस साइन हो रहा है ना। हाँ ठीक है, बहुत गंदा लॉजिक है, लेकिन यही आपको याद रहेगा, देखिएगा, ठीक है। और अगर मल्टीप्लाई रहेगा, मल्टीप्लाई में कैसा साइन होता है, ऐसे होता है ना, ऐसे, तो इसको थोड़ा सा ट्विस्ट करो तो देखिए प्लस का साइन लगेगा देखने में ये, ठीक है, तो याद रखिएगा। तो डिवीजन में माइनस का साइन और मल्टीप्लिकेशन में प्लस का साइन, ठीक है। तो ये हो गया v d u by d x, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो पहले v को नीचे से स्टार्ट करना है, किससे स्टार्ट करना है, नीचे से, तो नीचे वाले को छोड़ेंगे और दूसरे का डिफ्रेंशिएशन, फिर माइनस, फिर इसको छोड़ेंगे और फिर v का डिफ्रेंशिएशन, और नीचे में फिर अपॉन, फिर पूरा का अपॉन करना है, और नीचे क्या है, v है, तो यहाँ लिख देंगे v का स्क्वायर। ये आपके सामने रहा जोरदार फॉर्मूला, और इसको आपको कर जाना है लर्न। क्या करना है, v से स्टार्ट करना है, तो पहले v को छोड़ेंगे, u का डिफरेंशिएशन, फिर u को छोड़ेंगे, v का डिफरेंशिएशन, और ये हो गया मेरा v x v स्क्वायर। कोई दिक्कत नहीं है। तो आइए क्वेश्चन लेते हैं इस पे। क्वेश्चन कहाँ गया इसका, हाँ ये रहा क्वेश्चन, ये रहा क्वेश्चंस, ठीक है, u बाई we का है, बहुत अच्छा अच्छा क्वेश्चन है, फटाफट बन जाएगा एकदम, अगर आपको फॉर्मूला पता है तो, वरना नहीं बनेगा। आइए पहला क्वेश्चन लेते हैं हम लोग। पहला क्वेश्चन क्या बोल रहा है, पहला क्वेश्चन यही बोल रहा है सर, पहला क्वेश्चन यही बोल रहा है कि अगर e to the power x upon x का डिफ्रेंशिएशन करना हो तो कैसे करेंगे। तो ये पहले पहचानिए किसके फॉर्म में, u बाई we या u इंटू we. तो सर जब बाई लगा हुआ है तो फिर सोचना ही नहीं है। और बाई वाला फॉर्मूला में क्या था, देखिए यहाँ पे ऑलरेडी आपको माइनस लिख के दिया है, देखिए अरे वो बाई है पता है, लेकिन वो देखिए एक तरह से आप सोच सकते हैं इसको, ठीक है। तो क्या करना, सबसे पहले नीचे से स्टार्ट करना है, तो पहले एक्स को छोड़ देंगे और फिर डिफ्रेंशिएशन किसका करेंगे बताइए, e to the power x का, और फिर माइनस का साइन लिख दिए, फिर e to the power x को छोड़ देंगे और फिर x का डिफ्रेंशिएशन करेंगे और फिर नीचे में डिफ्रेंशिएशन करेंगे और अपॉन नीचे क्या है x, तो यहाँ लिख देंगे x का होल स्क्वायर, ठीक है। अब बस डिफ्रेंशिएशन कीजिए, क्या होता है बताइए, x में d बाई डी एक्स लगा हुआ है तो इसको करना नहीं है, चुपचाप छोड़ दीजिए इसको। अच्छा e to the power x का डिफ्रेंशिएशन वही रहता है, चेंज नहीं होता है सर, ठीक है, लिख दिए। और फिर e to the power x का e to the power x ही रहेगा, ओके। और फिर d x by d x का वैल्यू वन ही होता है, तो ये हो गया, और नीचे में क्या हो गया एक्स स्क्वायर। क्या कॉमन आ रहा है कुछ क्या? हाँ तो कॉमन तो आ रहा है सर, यही एक्स आ रहा है, तो हो गया x minus one upon x square, ये हो गया हमारा आंसर, ठीक है। तो क्या हमारा ये आंसर क्लियर है अच्छे से? क्या हमारा ये आंसर एकदम सही है? ठीक है, चलिए अब दूसरा वाला, ला वो सेकंड वाला, सेकंड वाला क्या बोल रहा है, टू एक्स प्लस फाइव और एक्स स्क्वायर माइनस फाइव। क्या था, टू एक्स प्लस फाइव और फिर क्या है, ओहो कहाँ गया मेरा, अच्छा यहाँ है टू एक्स प्लस फाइव और x square minus five, x square minus five. चलिए ये क्वेश्चन आपके सामने you by we लगाना, तो उम्मीद करते हैं ना आप हमसे पहले बना के रख दीजिएगा। चलिए फटाक से तो लगाते हैं you by we, तो नीचे वाला क्या है मेरा, चलिए लगाते हैं, ये ऊपर वाला हो गया यू और नीचे वाला हो गया भी। तो पहले फटाक से स्टार्ट करते हैं, तो इसको छोड़िए, एक्स स्क्वायर माइनस फाइव को छोड़ देंगे, फिर डिफ्रेंशिएशन करेंगे, किसका करेंगे, टू एक्स प्लस फाइव का, फिर क्या करेंगे माइनस का साइन, फिर टू एक्स प्लस फाइव को छोड़ दीजिए और फिर डिफ्रेंशिएशन किसका करेंगे बताइए, किसका करेंगे sir, x square minus five का, और फिर अपॉन नीचे क्या है तो एक्स स्क्वायर माइनस फाइव का होल स्क्वायर। चलिए तो इसमें लगा हुआ नहीं तो उसे छोड़ देंगे तो हो जाएगा एक्स स्क्वायर माइनस फाइव, और इसका डिफ्रेंशिएशन क्या होगा, टू एक्स का डिफ्रेंशिएशन क्या होगा, तो टू बाहर आएगा, तो टू बाहर आ गया, ठीक है, और प्लस फाइव का डिफ्रेंशिएशन क्या होता है जीरो, और फिर ये टू एक्स प्लस फाइव, और इसका क्या हो जाएगा एक्स स्क्वायर का डिफ्रेंशिएशन टू एक्स, और फाइव का क्या होता है जीरो, अपॉन क्या हो जाएगा एक्स स्क्वायर माइनस फाइव का होल स्क्वायर। कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अब क्या करना है, यहाँ देखिए ये टू प्लस जीरो क्या होगा, टू होगा, ठीक है, तो ये टू मल्टीप्लाई में है, याद रखिएगा टू मल्टीप्लाई में है, तो two into x square minus five, okay, minus ये टू एक्स है तो टू एक्स मल्टीप्लाई करके लिखिए, तो टू एक्स प्लस फाइव और अपॉन क्या हो जाएगा एक्स स्क्वायर माइनस फाइव का होल स्क्वायर, ठीक है। और अगर इसको सिंप्लाई, सिंप्लीफाई करके लिख सकते हैं तो वो भी लिख सकते हैं आप, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। सिंप्लीफाई करके लिखना चाहें तो लिख सकते हैं। कैसे सर सिंप्लीफाई कैसे करेंगे इसको, और टू से मल्टीप्लाई कर दीजिए अगर और छोटा करना है तो, तब तक छोटा कीजिए तब छोटा नहीं हो जाए, तो ये हो जाएगा two x square minus five two जा टेन, और ये क्या हो जाएगा टू टू जा फोर एक्स स्क्वायर, और plus minus minus five two जा टेन एक्स अपॉन नीचे क्या हो जाएगा एक्स स्क्वायर माइनस फाइव का होल स्क्वायर। अब देखिए कुछ जा रहा है क्या, कुछ कट रहा है क्या, फोर एक्स स्क्वायर में से दो चला गया ना, तो ये हो जाएगा माइनस क्या, अरे sir minus ten minus two x square और minus ten x upon x square minus five का होल स्क्वायर। यहाँ से ये कॉमन भी आ सकता है क्या, टू कॉमन आ सकता है, तो माइनस टू ही कॉमन ले लेते हैं ना, तो अंदर में क्या बच जाएगा five minus x square minus five, five two जा ten minus two x square, और एक मिनट यहाँ प्लस होगा ना, हाँ minus plus minus minus two x square और फिर plus minus minus five two जा टेन, और क्या x upon x square minus five का होल स्क्वायर। देख लेते हैं क्या यही आंसर है हमारा।
Two x plus three x square minus five. हाँ अच्छा ठीक है। हम्म हाँ क्वेश्चन में थ्री था यहाँ पे, इस क्वेश्चन में मतलब अब क्वेश्चन में यहाँ पे थ्री था, लेकिन हम फाइव लेके बनाए तो ये फाइव के हिसाब से सही होगा, ठीक है। तो इसी तरह आपको सब्स्टिट्यूट करना है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं हम लोग, आगे बढ़ते हैं, एक बार फिर से क्रॉस चेक कर लेते हैं, देख लेते हैं कि कहीं कोई दिक्कत नहीं है। इसको हमने ये लिया, इसे छोड़ा, इसे किया, फिर देन ठीक है, यहाँ तक, यहाँ तक ठीक है, फिर टू का टू हो गया, प्लस जीरो हो गया, ये टू एक्स प्लस फाइव हो गया, ठीक है, टू एक्स हो गया, ठीक है, फिर ये हमारा हो गया टू, टू से मल्टीप्लाई हो जाएगा तो two x square minus five minus two x plus five और एक्स स्क्वायर माइनस फाइव, ठीक है, एकदम यहाँ तक कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। और फिर हमने मल्टीप्लाई कर दिया माइनस टू, हाँ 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 ठीक है, एकदम सही है। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे, अब आगे का क्वेश्चन क्या था स्लाइड नंबर एट में, आ, हाँ ठीक है, तो ये क्वेश्चन आप लोग ट्राई कर लीजिएगा, ये क्वेश्चन बहुत ईजी है, ट्राई कर लीजिएगा। ये लॉग एक्स बाई एक्स, ये एकदम फेमस क्वेश्चन है बोर्ड का, सबका एग्जाम में पूछा जाता है ये वाला लॉग एक्स बाई एक्स, ठीक है। आइए ऐसा करते हैं डिफरेंशिएशन, तो वही करना है, पहले क्या करना है, एक्स को छोड़ना है और फिर log x by d x, और फिर क्या कर देना है, प्लस नहीं, क्या यहाँ पे क्या है माइनस, यहाँ पे माइनस डालेंगे, फिर लॉग एक्स और फिर d x by d x upon नीचे क्या एक्स, तो हो जाएगा यहाँ पे क्या एक्स स्क्वायर, क्या हो जाएगा एक्स स्क्वायर, ठीक है। अब क्या, अब कर दीजिए डिफरेंशिएशन, तो ये हो जाएगा एक्स इंटू लॉग एक्स का क्या हो जाएगा वन बाई एक्स, क्या हो जाएगा one by x plus, plus क्यों माइनस लॉग एक्स, और d x by d x का वैल्यू वन, तो ये हो गया नीचे में एक्स स्क्वायर, ये कट जाएगा तो यहाँ पे हो जाएगा क्या one minus log x upon x square. कोई दिक्कत? लॉग एक्स का डिफरेंशिएशन वन बाई एक्स होता है, ठीक है, वन बाई एक्स होता है, और इसका तो वैल्यू वन हो ही गया। तो आपको ये सब क्वेश्चंस, एक दो क्वेश्चन हम दे रहे हैं आपको, बना लीजिएगा इसको अच्छे से, ठीक है। अच्छा एक बात और, आप ये क्या कीजिएगा बताइए, तो x पे पावर फोर और x पे पावर मान लीजिए टू है, इसमें क्या कीजिएगा, you by भी लगाइएगा, तो फिर से बेवकूफ़ी वाला काम है ये, सेम फंक्शन है, सेम फंक्शन में you by भी नहीं लगाना है, अगर लगाइएगा तो फिर हो जाएगा दिक्कत। दिक्कत क्या होगा, अरे बहुत लेंदी जाएगा और आंसर आना, तो सबसे पहले क्या करना है, सिंप्लीफाई करना है। क्या करना है, सिंप्लीफाई। तो सिंप्लीफाई क्या कैसे कर सकते हैं इसको, तो नीचे में एक्स स्क्वायर है, इसको ऊपर लेके चल जाइए तो हो जाएगा क्या x to the power four, और ये जाएगा x to the power two, ऊपर जाएगा तो जाएगा माइनस टू। मैं बेसिक मैथमेटिक्स का लेक्चर लेके आऊंगा बहुत जल्द। ये हो जाएगा एक्स पे पावर फोर माइनस टू गया तो क्या हो जाएगा टू। अब इसका डिफरेंशिएशन क्या होगा, तो सर ये होगा दो आगे आएगा और दो में एक घट जाएगा, डैट मीन्स क्या हो जाएगा टू एक्स, ये हो जाएगा इसका डिफरेंशिएशन। अगर आप you by भी में भी तोड़िएगा तो वही आने वाला है, ठीक है, लेकिन उसमें तोड़ना ही नहीं है, फिर वही बात है, मजदूरी कहलाएगा वो चीज़। तो ये हमारा रहा आपका मेन फॉर्मूला, ठीक है, बहुत ही शानदार फॉर्मूला था ये।
अच्छा, तो ये हमारा, अब हम आपको कुछ क्वेश्चंस देते हैं, अगर हो सके तो उसे बनाने का कोशिश कीजिएगा और कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा, ठीक है। तो पहले u इंटू we का दो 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 क्वेश्चंस दे रहे हैं, ठीक है। नंबर वन में दे रहे हैं, एक क्वेश्चंस दे रहे हैं x पे पावर सिक्स और cos x, और दूसरा दे रहे हैं x पे पावर x क्या sine x into log x, ये हो गया u इंटू भी, ठीक है, और एक दे रहे हैं u बाई भी, तो ये जगह x पे पावर फोर अपॉन log x, और दूसरा क्वेश्चन है x पे पावर माइनस थ्री या ऐसे थोड़ी ना root x upon log x। बहुत अच्छा क्वेश्चन है सर दोनों, ठीक है, दोनों बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, बना लीजिएगा, ठीक है। तो u इंटू we और u बाई we हो गया है समाप्त, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट था sir, u into v u by v बहुत जाना था। अब इसके बाद जो बचा हुआ है वो है चैन रूल। चैन रूल अगर आपको आता है यानी कि आपका डिफरेंशिएशन बहुत तगड़ा होगा, और अगर चैन रूल नहीं आता यानी कि आपको नहीं आता है। लेकिन हम आपको कुछ ऐसे ट्रिक बताएंगे जिससे कि आप चैन रूल बहुत अच्छे से बना लीजिएगा। चैन रूल का कोई भी क्वेश्चन आएगा तो आप कर लीजिएगा। कैसे पहचान लेंगे कि हम लोग को चैन रूल है, और चैन रूल के अंदर आपको फिर u इंटू we और u बाई we भी देखने को मिलेगा। तो पहले u इंटू we और u बाई we दोनों अच्छे से कीजिए, तभी आपका क्लियर हो जाएगा आगे का प्रोडक्ट फॉर्मूला नहीं बल्कि चैन रूल, ठीक है। तो चैन रूल बनाना होगा तो आपको पहले वाला डिफरेंशिएशन सारा आना चाहिए, अदरवाइज आपको दिक्कत हो जाएगा, ठीक है। जितना भी सब सारा क्वेश्चन है, जैसे कि आ, रहा मान लीजिए x पे power four plus three x square one upon x square, और मेरा शॉर्ट्स भी डाला हुआ था, और आप लोग सारे शॉर्ट्स भी देख लीजिएगा ना, तो आपको बहुत अच्छा से क्लियर हो जाएगा, ठीक है। डिफरेंशिएशन अगर एक एक करके शॉर्ट्स मैंने डाल, डाला हूँ तो अगर वो भी आप देख लेते हैं तो बहुत अच्छा आपका क्लियर हो जाएगा, ठीक है। ओके, तो मिलते हैं चैन रूल के साथ, नया एक सोच के साथ और नया टॉपिक के साथ, जिसका नाम रहेगा चैन रूल। एकदम अच्छे सीखेंगे हम लोग और इतना अच्छा सीख लेंगे कि जो मैथ्स वाले बच्चे होंगे उनको मैथ्स क्वेश्चन में भी लगाने में दिक्कत नहीं होगा, ठीक है। तो मिलते हैं, टाटा बाय बाय, जय हिंद, जय Bharat, happy independence day, bye.